We will continue ecological variations. In this module, we will discuss density dependent variations. हमने ये देखा कि ऑर्गेनिजम्स के अंदर वेरिएशंस की बहुत सारी रीजंस हो सकती हैं। अगर ऑर्गेनिजम्स जो है इनको डिफरेंट डेंसिटीज़ के अंदर रखा जाए तो उससे भी जो ऑर्गेनिज्म है इनके करेक्टर्स के अंदर, इनके बिहेवियर के अंदर, इनकी एनाटॉमी के अंदर तब्दीली आती है। फॉर एग्जांपल लोकस्ट्स जो कि इंसेक्ट्स हैं और ये हमारी जो एग्रीकल्चर क्रॉप्स है उसको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं। ये देखा गया है कि अगर लोकस्ट्स को क्राउडेड कंडीशंस के अंदर रियर करवाया जाए तो फिर ये ग्रिगेरियस फेस के अंदर जो है कन्वर्ट हो जाते हैं और ये जो फेस है ये बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव फेस है। इसी तरीके से अगर इनको लेस क्राउडेड कंडीशंस के अंदर ग्रो करवाया जाए, रेयर करवाया जाए, तो फिर ये ट्रांजिशनल फेज के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं। इसी तरीके से अगर इनको इंडिविजुअली ग्रो करवाया जाए तो फिर ये सॉलिटरी फेज के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं। अब ये जो तीन डिफरेंट फेजेस हैं इनको अगर हम कंपेयर करें तो इन तीनों फेजेस के अंदर वाज़ेह तौर पर इनकी एनाटॉमी, इनका कलर और इसका जो बिहेवियर है उसमें वाज़ेह तौर पर फ़र्क नज़र आ रहा होता है। इस डिफरेंस की वजह से बहुत सारे लोग शुरू में इनको डिफरेंट स्पीशीज़ कंसीडर करते रहे। इसी तरीके से अगर हम ऑर्गेनिज्म के अंदर एलोमेट्रिक वेरिएशन की बात करें तो एलोमेट्रिक वेरिएशन के अंदर बॉडी का कोई एक पार्ट विद रिस्पेक्ट टू दूसरा जो बॉडी पार्ट है ग्रो ज़्यादा तेज़ी से कर रहा होता है। फॉर एग्जांपल अगर हम ह्यूमंस के अंदर बात करें तो ह्यूमंस के अंदर अर्ली स्टेजेस के ऊपर जो ब्रेन की डेवलपमेंट है वो ज़्यादा तेज़ी से हो रही है as compare to other body parts, लेकिन बर्थ के बाद जो ब्रेन की ग्रोथ है वो स्लो हो जाती है, बाकी बॉडी पार्ट्स जो है उसकी ग्रोथ ज़्यादा होती है। इसी तरीके से बीटल्स के अंदर और दूसरे जो इंसेक्ट्स हैं उसके अंदर भी ये जो मिस अप्रोप्रिएट साइज की जो प्रोडक्शन होती है ये एलोमेट्रिक वेरिएशंस की वजह से होती है। तो समटाइम जो एलोमेट्री है इसकी वजह से एक ही स्पीशीज़ के अंदर डिफरेंट किस्म के जो ऑर्गेनिजम्स, डिफरेंट किस्म के इंडिविजुअल्स जो कि बहुत ज़्यादा वेरी कर रहे होते हैं, प्रोड्यूस होते हैं। तो इस किस्म की जो वेरिएशन है उसको एलोमेट्रिक वेरिएशन कहते हैं। इसी तरीके से neurogenic variation, neurogenic variation basically ये कलर वेरिएशन है।
अगर हम कैमेलियन की बात करें तो इनके अंदर क्रोमेटोफोर्स मौजूद होते हैं। इन क्रोमेटोफोर्स की मदद से ये अपनी बॉडी के अंदर जो कलर है उसके अंदर चेंज ला सकते हैं। अब कैमेलियन की जो बॉडी है इसके अंदर जो क्रोमेटोफोर्स हैं ये थ्री लेयर्स के अंदर मौजूद हैं। अगर हम इनकी पहली लेयर की बात करें तो उसके अंदर ज़ैंथोफोर जो कि येलो कलर प्रोड्यूस कर सकते हैं, इसी तरीके से अरिथ्रोफोर जो कि रेड कलर प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो ज़ैंथोफोर और अरिथ्रोफोर ये पहली लेयर के अंदर मौजूद होते हैं। जबकि अगर हम सेकंड लेयर की बात करें तो सेकंड लेयर के अंदर इरिडोफोर या ग्वानोफोर मौजूद होते हैं जो कि ब्लू कलर पैदा करते हैं। इसी तरीके से अगर हम थर्ड लेयर की बात करें तो उनके अंदर मिलानोफोर मौजूद होते हैं जिसकी मदद से ये डार्क कलर प्रोड्यूस कर सकते हैं। ये थर्ड लेयर के अंदर मौजूद होता है। तो कैमेलियन इन क्रोमेटोफोर की मदद से अपनी बॉडी के अंदर डिफरेंट किस्म के कलर्स प्रोड्यूस कर सकते हैं और ये जो कलर हैं इनके डिफरेंट कॉम्बिनेशंस भी बन सकते हैं। तो इन कलर वेरिएशन की मदद से मुख्तलिफ जो इंडिविजुअल हैं सेम स्पीशीज़ के, उनको सम टाइम लोग डिफरेंट स्पीशीज़ कंसीडर कर लेते हैं, लेकिन ये बेसिकली डिफरेंट स्पीशीज़ नहीं है बल्कि ये Ecological Variations हैं जो कि इनके अंदर क्रोमेटोफोर्स के होने की वजह से आती हैं।